दोस्तों, आज हम बात करेंगे जीएम फसलों के बारे में, यानी genetically modified crops के बारे में। जीएम फसल ऐसी फसल होती हैं जिनके जीन कृत्रिम रूप से संशोधित होते हैं। आमतौर पर किसी अन्य पौधे से अनुवांशिक सामग्री को सम्मिलित करके इन फसलों को तैयार किया जाता है। जैसे कि इसके नाम से पता चलता है, इन फसलों के जीनोम में दूसरी फसलों के जीन डाले जाते हैं ताकि उपज में वृद्धि, शाकनाशी के प्रति सहनशीलता, रोग या दवा के प्रति प्रतिरोध जैसे गुण नई फसल में विकसित किए जा सकें। उदाहरण के लिए जीएम चावल की सबसे प्रसिद्ध किस्म गोल्डन चावल है या golden rice है। Golden rice में daffodils और मक्का दोनों पौधे से जीनों को सम्मिलित किया गया है। इसके अलावा Vitamin A से समृद्ध मिट्टी के एक जीवाणु के जीन को भी इसमें डाला गया है। भारत में केवल एक जीएम फसल बीटी कपास की व्यावसायिक खेतों को ही मंजूरी दी गई है, जबकि अभी तक देश में व्यावसायिक खेती के लिए किसी जीएम खाद्य फसल को मंजूरी नहीं दी गई है।